बिग बॉस, चलिए बात करते हैं। नॉमिनेशन आज हुआ है घर के अंदर और कौन-कौन हुआ है नॉमिनेट, ये जानना बहुत ज़रूरी है। क्या सना इस बार चली जाएंगी घर से बाहर या मनस्वी जाएंगी? अच्छा देखो, बिग बॉस को मनस्वी को लेना था तो बिग बॉस ने अपना दिमाग लगाया और कहा कि भैया जो दिमाग वाले हो तुम लोग, तुम लोग किसी एक बंदे को नॉमिनेट करो पूरे घर में से। तो दिमाग वालों में भाई मुनव्वर का दिमाग तो बहुत तेज चलता है और मुनव्वर बड़ी तेज पढ़ता है कि एक्चुअल में बिग बॉस चाहते किसको हैं। मतलब अगर देखा जाए घर में अभी तो सना के बाद सबसे कमज़ोर कौन नज़र आ रहा है? तो मनस्वी, क्योंकि मनस्वी घर के अंदर आई हैं, बातें तो बड़ी-बड़ी करके आई सलमान सर के आगे, लेकिन जब से आई हैं कुछ कर नहीं पा रही हैं। हालांकि उत्तराखंड की बातें उन्होंने बहुत करी राइडर के साथ बैठ के, लेकिन आज तो राइडर ने ही धोखा दे दिया। राइडर ने कहा कि इन्होंने बातें तो बहुत करी लेकिन मेरे समझ से परे हैं ये, और राइडर ने नॉमिनेट कर दिया और वहाँ मनस्वी को आ गया रोना। तो मनस्वी कहीं ना कहीं ऐसा समझ में आ रहा है कि ज़्यादा गेम नहीं खेल पाएंगे। हालांकि आज उन्होंने लिखा भी जाके मिरर पे कि अनुराग is a traitor. अच्छा, मुझे ना ट्रेटर वर्ड को गूगल करना पड़ा है, मतलब देखना पड़ा है कि ट्रेटर मीन्स होता है क्या, मुझे पता नहीं था। तो मैंने गूगल करके देखा तो मुझे पता चला कि धोखेबाज होता है क्या, ऐसा ही कुछ तो था। तो धोखेबाज है भाई अनुराग। चलो अनुराग इसी बहाने दिखा तो कम से कम शो में, नहीं तो अनुराग तो दिखता ही नहीं है। आज अनुराग फिर भी दो, दो तीन मिनट दिख गया है शो में, और मुझे अच्छा लगा है कि भले मनस्वी के टारगेट करने से ही अनुराग नजर आया है। चलिए बात करते हैं कि किसने किसको नॉमिनेट किया। तो सबसे पहले राइडर को बुलाया गया कि राइडर आइए आप और नॉमिनेशन अपना स्टार्ट करिए। राइडर को नहीं, सबसे पहले खानजादी को बुलाया गया। हम्म, तभी तो खानजादी ने कहा बिग बॉस मैं क्यों, और बिग बॉस उसने कहा, हालांकि आज विक्की भैया पे इतने सरकाइज्म मारे हैं बिग बॉस ने कि विक्की भैया देखिएगा आपको बाहर जाके मनाना ना पड़े लोगों को, आपको बाहर जाके लोगों को ये ना कहना पड़े सॉरी गलती हो गई, अरे यार मेरा वो मतलब नहीं था, है ना, ये ना कहना पड़े। लेकिन विक्की भैया ने तो ये आज चीज़ आज नहीं करी, लेकिन बाकी घर वाले बहुत करते हुए नजर आए। जैसे कि खानजादी ने, खानजादी ने मनारा को बुलाया तो और कहा कि नथिंग पर्सनल, है ना, नथिंग पर्सनल।
तो बिग बॉस इस बार कह ही रहा है कि भैया मैं बदल चुका हूँ और हर किसी की क्लास लगाने के लिए बिग बॉस बिल्कुल रेडी बैठा हुआ है कि जैसे ही ये लोग पलक झपकाए मैं पूछने आ जाऊँ, भाई पलक क्यों झपकाई? तो वैसे ही बिग बॉस आ गया। खानजादी, ये क्या था? और विकी भैया, आपने क्या छत्र छाया बिछाई हुई है खानजादी पे कि खानजादी भी सॉरी बोलने लग गई अब तो। तो इस तरीके से उन्होंने मनारा को नॉमिनेट किया और अरुण को नॉमिनेट किया। अरुण का हम सभी को पता है कि भाई अरुण के साथ उस दिन फाइट हुई थी खानजादी की। तो अरुण को नॉमिनेट कर दिया कि ये नज़र नहीं आते हैं शो में और ये वो चीज़ें। मनारा को नॉमिनेट कर दिया कि भाई मनारा के साथ खानजादी की बनती नहीं है और मनारा समझ में नहीं आती है क्योंकि मनारा बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहती है तो खानजादी ने ये दिया। उसके बाद से राइडर को बुलाया गया। राइडर मतलब अपना अनुराग, उसको बुलाया गया। उसने कहा मनस्वी, और जैसे ही मनस्वी बोला मनस्वी को तो शौक लग गया क्योंकि मनस्वी जब से घर के अंदर आई है वो उत्तराखंड, दोनों उत्तराखंड के हैं तो दोनों ने वहीं की बातें करी हैं, पहाड़ों की बातें करी हैं, शो से रिलेटेड कोई बात नहीं करी है। हालांकि मनस्वी आज तो ये भी कह रही थी कि मैंने इसको बताया कि तू शो में कैसा दिख रहा है कैसा नहीं दिख रहा, और राइडर मेरे से पूछ भी रहा था कि मैं कहीं वीक तो नहीं दिख रहा, बाहर लोग मुझे पसंद कर रहे हैं नहीं पसंद कर रहे, ये सारी चीज़ें राइडर ने मेरे से पूछी हैं और मैं समझ रही थी कि ये मेरा अपना बंदा है, लेकिन आज इसने मुझे नॉमिनेट कर दिया। तो इस तरीके से आज भाई मनस्वी को नॉमिनेट कर दिया। मनस्वी को बहुत बुरा लगा है, मनस्वी को रोना भी आ गया है और राइडर ने सना को भी नॉमिनेट कर दिया क्योंकि भाई सना ही वो बंदी है जो हर बात पे राइडर की क्लास लगा देती है, क्योंकि राइडर जब भी कुछ बोलने की कोशिश करता है सना पीछे से एक ऐसा वर्ड यूज़ करती है कि फिर राइडर चुप हो जाता है। तो इस तरह से उन्होंने सना को नॉमिनेट किया और सना I think घर के अंदर कुछ कर भी नहीं रही है। आ, उसके बाद से जिगना जी आई, जिगना जी ने भी सना को नॉमिनेट किया और खानजादी को नॉमिनेट किया। अच्छा, जिगना जी ने सना को नॉमिनेट किया तो सना ने कहा कि आप और मेरा रिलेशन माँ बेटी का है तो आपने माँ बेटी के रिश्ते को बदनाम कर दिया है, अगर ऐसी ही बात है, अगर मैं पसंद नहीं हूँ आपको तो आपने माँ बेटी का रिश्ता क्यों बनाया। मुझे समझ नहीं आ रही ये यहाँ पे रिश्ते बनाने आए हैं, वो भी माँ बेटी का रिश्ता, मतलब इतना बड़ा रिश्ता। और ऑब्वियसली जिगना जी ने अगर नॉमिनेट किया है तो जिगना जी को कुछ नहीं ही पसंद आया होगा, तभी जिगना जी ने नॉमिनेट किया है। और सना को देखो दम वाले कमरे से ना अधिकतर लोगों ने नॉमिनेट किया है क्योंकि सना एक ऐसी लड़की है जिसके साथ घर के अंदर किसी की भी बन नहीं रही है। खानजादी को उन्होंने नॉमिनेट किया तो खानजादी ने कहा सासू माँ आप मुझे क्यों नॉमिनेट कर रहे हो। अच्छा, ये सासू माँ क्यों बोल रही थी ये बात भी मुझे समझ में नहीं आई। आ, क्या जिगना जी का जो बेटा है आ, उसके साथ शादी वादी करने वाली है क्या खानजादी? हो सकता है खानजादी को उन्होंने नॉमिनेट किया।
उसके बाद मनस्वी आई, मनस्वी ने समर्थ को नॉमिनेट किया और कहा कि भैया ये जब घर में आया तो बहुत इन्होंने आतंक मचाया, तहलका मचाया, लेकिन अब वो ये बिल्कुल शांत हो चुके हैं और इनका जो गेम प्लान था वो ख़त्म हो चुका है। और ईशा को नॉमिनेट किया कि ईशा कहीं कहीं ना कहीं आ, समझ में नहीं आ रही है मनस्वी को, तो इसलिए मनस्वी ने ईशा को नॉमिनेट किया। ऐश्वर्या ऐश्वर्या ने सभी को पता था कि भाई विकी को नॉमिनेट करेंगी और विकी को ये बोला कि मेरे से मजाक मत करना दोबारा से विकी भाई, तो दूर रहना मेरे से। और देखो ये, ये जो ऐश्वर्या और विकी का कॉन्वर्जेशन है उसमें मुझे एक बात समझ में आती है कि विकी वहाँ पे बिल्कुल ठीक था। अगर ऐश्वर्या आपको कोई बात समझ में नहीं आती है तो आप एक बार विकी से पर्सनली बोल दो कि विकी मुझे तुम्हारा मजाक नहीं पसंद आता और मुझे तुम्हारा मजाक अच्छा भी नहीं लगता, तो प्लीज़ आइंदा से मेरे से मजाक मत करना। अगर ये बोलने के बाद विकी वापस आके मजाक करता है तब तो विकी की गलती है, लेकिन अगर आपने ये बात उसको बोल नहीं रखी है, आप लोग आपस में ही डिस्कस कर रहे हो मियाँ बीवी मतलब नील और ऐश्वर्या, तो विकी को तो पता नहीं है, विकी तो यही समझ रहा है कि भाई ऐश्वर्या जैसे हम हमेशा मजाक करते हैं वैसे कर रही है। तो ऐश्वर्या पहले एक बार बोलना होता है, किसी भी बंदे को एक बार बता देना होता है कि देखो ये मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, और उसके बाद उस पर अटैक करना होता है, डायरेक्ट अटैक नहीं करना होता है। तो ऐश्वर्या का ऐसा है, उन्होंने विकी को करा और अरुण भाई को करा। अरुण को करा कि भाई ये अपने रूम में रहते हैं, दम वाले कमरे में रहते हैं, उस काले अंधेरी जो चादर है उसमें लिपटे रहते हैं, सोए रहते हैं, नज़र नहीं आते। मन्नारा को बुलाया गया, ऑब्वियस था मन्नारा ईशा को ही करेगी क्योंकि आ, कहीं ना कहीं ईशा और मन्नारा के बीच में चीज़ें डे वन से ही ठीक नहीं है और मन्नारा बिल्कुल पसंद नहीं करती है ईशा को और ईशा भी मन्नारा को पसंद नहीं करती है। और आज तो मन्नारा बोल भी रही थी कि भाई मुझे तो ये दोनों बहुत फेक लगते हैं, इनका रिलेशन भी फेक लगता है, यानी कि ईशा और समर्थ मन्नारा को फेक लगते हैं। और मन्नारा ये भी बोल रही थी कि ईशा मुझे पूरी की पूरी फेक लगती है। तो उन्होंने मनारा और समर्थ को, सॉरी मनारा ने ईशा और समर्थ को करा। नावेद को बुलाया गया और नावेद ने अरुण और तहलका को करा कि भाई ये लोग मुंह पे कुछ होते हैं, पीठ पीछे कुछ होते हैं, इन लोगों के साथ मैं कनेक्शन बनाने की कोशिश करता हूँ लेकिन इनके साथ मेरा कनेक्शन नहीं बन पाता है। अरुण को बुलाया गया, अरुण ने समर्थ को किया और सना को किया। समर्थ को इसीलिए किया क्योंकि समर्थ आया तो बड़े जोश के साथ था, लेकिन जैसे जैसे दो दिन बीते हैं घर के अंदर समर्थ बिल्कुल ठंडा पड़ चुका है। सना को किया क्योंकि सना आ, सना आप समझ सकते हो, सना को कोई पसंद नहीं करता घर के अंदर, तो सना को कर दिया। अंकिता को बुलाया गया तो अंकिता ने भी सना को टारगेट किया कि ये जब नॉमिनेटेड होती है तब तो बहुत दिखती है, लेकिन नॉमिनेशन से अगर सेव हो जाती है तो फिर ये बिल्कुल शांत हो जाती है। जैसे कि आज फिर ये नॉमिनेट अगर हो जाएगी तो ये घर के अंदर खूब आतंक काटती दिखेगी। और वहाँ पे आ, सना ने भी पलट के अंकिता को बहुत कुछ सुनाया, आप सभी ने देखा होगा।
हमारे कान कैसे ना, कान धुआं छोड़ने लग जाता है तो इन लोगों की बातें सुन सुन के। तो अंकिता को भी आ, सना ने खूब सुनाया कि मैं अपना मैं इंडिविजुअल आई हूँ, आप इंडिविजुअल नहीं आए हो, आप अपने हस्बैंड को लेके आए हो, बेबी बेबी करके आप पूरे दिन उससे कुछ ना कुछ लेते रहते हो, वो आपको खाना बना के देता है, ये करता है, वो करता है। ऐसी बातें सना ने करी। अंकिता ने भी हालांकि वहाँ कोई कसर नहीं छोड़ी और अंकिता आज बिल्कुल फायर थी, मतलब अंकिता आज बिल्कुल सना को छोड़ने के मूड में नहीं थी। तो अंकिता से जितना बन सकता था अंकिता ने आज पूरी फुटेज देने की कोशिश की है और मज़ा आया अंकिता को देख करके। तो अंकिता ने सना को किया और रिंकू जी को किया इसलिए क्योंकि रिंकू जी अंकिता का कहना था कि मेरी रिंकू जी से कोई कॉन्वर्जेशन नहीं हुई है कि हम एक दूसरे से कनेक्ट कर पाएँ। वहीं नील को बुलाया गया तो देखो ऐश्वर्या ने भी नील विकी को नॉमिनेट किया और नील ने भी विकी को नॉमिनेट किया। तो यहीं से दिखता है कि ऐश्वर्या और नील भाई आप लोगों को दिक्कत तो है विकी से और अंकिता से, ये क्लियर होता हुआ सा नज़र आ रहा है। वहीं हम देखते हैं कि विकी अपना दिमाग तो लगाता है गेम में, विकी कंटिन्यू दिमाग अपना चलाता रहता है, चलाता रहता है कि किसको अपनी तरफ करना है, किसको मैं अपनी तरफ मूव ऑन कर लूँ। हालांकि आज उस बात का रिजल्ट उसको देखने को मिला कि सना ने जाके ईशा को बोल दिया कि विकी ने ऐसा बोला है कि समर्थ के आने के बाद से ईशा का गेम बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, अभिषेक शाइन कर रहा है लेकिन ईशा का गेम ख़त्म हो चुका है। और ईशा वहाँ पे उठ के गई कि विकी भाई आपने ऐसा बोला है क्या, तो पहले विकी ने कहा कि नहीं मैंने नहीं बोला है, लेकिन फिर जब उसने कहा कि ठीक है मैं सना को लेके आती हूँ तो विकी कहता है कि हाँ मैंने ऐसा बोला है। तो विकी अपनी ही बातों में फंस रहा है क्योंकि वो सभी से जो वो ग्रुप बनाने की कोशिश कर रहा है, तो विकी भी कहीं ना कहीं फंसता हुआ सा दिख रहा है। लेकिन विकी दिमाग चला रहा है, विकी कंटिन्यू लोगों के साथ बात करता है, कॉन्वर्जेशन करता है, समझाता है, उनकी गेम समझता है, उनको गेम बताता है, तो विकी ये करता है। क्योंकि आज हमने एक कॉन्वर्जेशन वो भी सुनी जहाँ पे अंकिता और मुनावर बात कर रहे थे और मुनावर ने इशारा किया कि देख भाई विकी क्या कर रहा है, क्योंकि वो वहाँ रिंकू जी से बात कर रहा था और उनको कुछ तो एक्सप्लेन कर रहा था विकी। अंकिता कहती है हाँ यार ये इतना बोलता है, इतनी बातें करता है कि ये मेरे दिमाग से परे है कि ये क्यों इतनी बातें करता है, कि अगर हमारी कभी फ़ाइट भी हो जाए तो मैं यही सोचती हूँ कि भगवान फ़ाइट ना हो, क्योंकि ये फिर इतना बोलेगा कि मुझे लगता है कि भाई अपना ज्ञान बंद कर दे अब। तो हाँ ऐसा होता है एक्चुअल में, अगर कोई बंदा ऐसा है तो ऐसा फील होता है कि भाई अपना ज्ञान बंद कर दो और मुंह बंद करके बैठ जाओ अब। तो वही विकी के साथ है, विकी बहुत टॉकेटिव है, ये समझ में आ गया है। हालांकि विकी अपना गेम परफेक्टली खेल रहा है और बिग बॉस को भी पता है कि विकी गेम तो खेल रहा है।
तो ये वाली बात। तो नील ने विकी को नॉमिनेट किया और फिर सना को नॉमिनेट किया। देख लो भाई, सना को कितने लोगों ने नॉमिनेट किया है। रिंकू जी को बुलाया गया तो रिंकू जी ने ईशा और समर्थ को नॉमिनेट किया। मुनावर को बुलाया गया, मुनावर ने ईशा को नॉमिनेट किया और कहा कि भैया धुआं धुआं हो गया, सब कुछ धुंधला हो गया है। और ईशा बड़े शौक में चली गई क्योंकि मुनावर ने उसको नॉमिनेट किया था, जबकि ईशा को ये लग रहा था कि मैं तो मुनावर के साथ चिल करती हूँ तो मेरे को तो मुनावर नॉमिनेट करेगा ही नहीं। लेकिन मुनावर कहीं ना कहीं परख रहा था, समझ रहा था, समर्थ के आने के बाद से ईशा के गेम को देख रहा था और उसको समझ में आया कि भाई एक तो ये इतनी झूठी है, मुंह पे झूठ बोलती है और अपनी तेज आवाज़ करके बात करती है तो इसको लगता है कि इसका झूठ पकड़ा नहीं जाएगा। ऊपर से ये डबल फेस है, मतलब कभी कुछ होती है कभी कुछ होती है, मतलब मुनावर ने ऐसा बोला। तो इस तरीके से ईशा को बहुत शौक लगा है। और हाँ, ये बात भी कहीं ना कहीं समझ में आ रही है कि समर्थ के आ जाने के बाद से अब जो अभिषेक से कंटेंट मिल रहा था ईशा को, वो वाला कंटेंट धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। क्योंकि आज अगर आपने नोटिस किया हो तो विकी ने भी अभिषेक को समझाया कि अभिषेक देख, तो सिर्फ दो दिन ईशा से बात ना कर, तीसरे दिन ईशा तेरे पास खुद आएगी क्योंकि उसको कंटेंट नहीं मिलेगा कहीं और से, तो तेरे से ही मिल रहा है, तो तू उससे डिस्टेंस मेंटेन कर ले। और उसका हमने नतीजा देखा, अभिषेक खानजादी के बहुत क्लोज जा रहा है, खानजादी से बातें कर रहा है, खानजादी को हक कर रहा है, खानजादी के साथ लेट रहा है, बैठ रहा है, उठ रहा है, इस तरीके से चीज़ें हो रही हैं घर के अंदर। तो मुनावर ने ईशा को किया और अरुण को किया कि भाई अरुण भाई तो सोते ही रहते हैं, अपना कंटेंट नहीं दिखाते, जो उनकी यूएसपी है वो उस पर अगर काम करना चाहें तो बहुत अच्छा कर सकते हैं, लेकिन वो ट्राई नहीं कर रहे हैं, वो एक ही जगह पे रहते हैं। हालांकि अरुण का जो बोलने का तरीका है वो काफ़ी फ़नी है, एंटरटेनिंग है, मुझे काफ़ी पसंद आता है अरुण का तरीका। लेकिन अरुण को थोड़ा मुझे लगता है और लोगों से बात करनी चाहिए, सिर्फ तहलका से ही बात नहीं करनी चाहिए, और लोगों के साथ जेल होना चाहिए, बात करनी चाहिए, मिक्स होना चाहिए, तो और मज़ा आएगा अरुण को देखने में। वैसे अरुण कहीं जा नहीं रहा है इस बार तो बिल्कुल भी नहीं। अभिषेक को बुलाया गया, अभिषेक ने समर्थ को नॉमिनेट किया और ये बड़ा ऑब्वियस था कि अभिषेक समर्थ को करेगा नॉमिनेट। अभिषेक ने ये कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि भाई कंटेंट के नाम पे ये मेरे से आके लड़ता है, भिड़ता है और इसकी जो भी चीज़ें पास्ट में है वो सारी चीज़ें लेके आता है। ये गेम पे बिल्कुल उसका फोकस नहीं है, इसकी किसी से कोई वन टू वन कॉन्वर्जेशन नहीं हुई है गेम को लेकर के, ये सिर्फ बैक जो चीज़ें हैं पिछली उसी को लाके गेम खेल रहा है। तो मेरे हिसाब से इसको जाना चाहिए घर से बाहर। उसने भी सना को नॉमिनेट किया। भाई सना को कितने लोगों ने नॉमिनेट किया है, पूरे घर ने कर दिया क्या? उसके बाद से विकी भैया आए खुद, विकी भैया को बुलाया गया और विकी भैया ने आके ऐश्वर्या को किया और विकी का करना बनता था, क्योंकि अंकिता ने नील और विकी, नील और ऐश्वर्या किसी को भी नॉमिनेट नहीं किया और वो दोनों हस्बैंड वाइफ ने विकी को हर दोनों ने नॉमिनेट किया। तो विकी का ऐश्वर्या को करना बनता था और विकी ने सेम टू सेम वही बात बोली जो मैंने बोली कि पहले ऐश्वर्या एक बार कह देते हैं कि विकी मुझे तुम्हारी ये जो मजाक मस्ती है वो पसंद नहीं आ रही है, तो प्लीज़ मेरे से ऐसे बिहेव मत करना, मेरे से मजाक मत करना क्योंकि मैं तुम्हारा मजाक ले नहीं पाती हूँ। उसके बाद भड़कना होता है, उसके बाद रिएक्ट करना होता है। लेकिन ऐश्वर्या को ये बात समझ में नहीं आई और वहाँ पे विकी ने एक बात बोली कि मुझे सना को नॉमिनेट नहीं करना था, लेकिन सना और अंकिता की अभी जो कॉन्वर्जेशन हुई है वहाँ पे मुझे बुरा लग रहा है कि सना मेरी वाइफ से ऐसे कैसे बात कर सकती है, तो मुझे इसलिए सना को नॉमिनेट करना पड़ रहा है। तो बिग बॉस तो भैया बिग बॉस है ना, बिग बॉस ने कहा कि अच्छा जी तो आपकी लिस्ट में कौन कौन था विकी, नाम बताइए। तो विकी तो अब सोच में पड़ गया कि अच्छा जी अब नाम भी बताना पड़ेगा। फिर कहा उसने कि मुझे लगता है कि मैं नील को करता, क्योंकि नील को कल जो कॉन्वर्जेशन हुई, कल जो लड़ाई झगड़ा हुआ, उसमें नील को कुछ भी नहीं पता था, लेकिन नील सिर्फ अपनी वाइफ को सपोर्ट करने के लिए उस झगड़े में कूद पड़ा और वो चार्ज भी कर रहा था, उसने वैसे बॉटल रखी और ऐसे चार्ज अप होके आ रहा था। वो सब चीज़ें मुझे लगी कि नील को नहीं करनी चाहिए और वाकई में वहाँ नील बिल्कुल गलत दिखा था और बेवकूफ़ भी दिखा था। भाई तू कर क्या रहा था नील? ठीक है वो तेरी वाइफ है ऐश्वर्या, तुझे उसकी साइड लेना ज़रूरी है, लेकिन साइड लेने का ये मतलब थोड़ी ही होता है कि तुम समझो ही मत बात को, कूद पड़ो बस क्योंकि तुम्हारी वाइफ लड़ रही है। अरे वाइफ से पूछ लो, अगर किसी और से नहीं पूछ पा रहे तो। बाकी वहाँ इतने लोग थे, बहुत सारे लोगों ने चाहा कि आपको समझा दे कि नील यहाँ पे गलती विकी की नहीं है, लेकिन आप तो भैया वाइफ लड़ रही है तो मुझे भी दिखना चाहिए, नहीं तो वाइफ तो करने लग जाएगी है ना। ऐश्वर्या का एक तो ये बड़ा इरिटेटिंग है यार, बहुत इरिटेटिंग है, वो तो नील जैसा बंदा है जो संभाल रहा है ऐश्वर्या को। ओ भाई साहब चलो आगे बढ़ते हैं। तो उसके बाद से फिर समर्थ को बुलाया गया। समर्थ ने कहा कि मैं अरुण को करना चाहता हूँ। फिर वही बात, अरुण दिखता नहीं है, अरुण ब्लैक कैम्बल में लेटा रहता है, वो पूरा पूरा जो दम का कमरा है वो ब्लैक बना दिया है बिग बॉस ने, पता नहीं क्यों कौन सा थीम है, मतलब दम का मतलब ब्लैक होता है क्या बिग बॉस, क्या करते हो तुम भी। और ऊपर से मनस्वी को उसने कर दिया कि मनस्वी आई तो है घर के अंदर और कुछ करती हुई नज़र नहीं आ रही है। और मनस्वी का एक और चीज़ कि उसने कोई मूवी कर रखी है जिसमें उसने बहुत बोल्ड सीन दे रखे हैं, तो उसमें मनस्वी को ऐसा लगता है कि समर्थ ने उसको कई बार कह दिया, तो मनस्वी को ऐसा लगता है कि वो उसको डेरोगेटरी तरीके से फील करवाना चाहता है। लेकिन समर्थ का ये कहना था कि भाई मैं आपको अप्रिशिएट कर रहा था, मैं आपको डेरोगेटरी नहीं बोल रहा था। तो ये सब कुछ हुआ। उसके बाद सना को बुलाया गया, फाइनली सना को बुलाया गया और सना ने आके अनुराग को किया, क्योंकि सना कहीं ना कहीं अनुराग से चिढ़ी पड़ी है। और अनुराग आ, करता क्या है पता नहीं, क्योंकि हमें तो दिखाया नहीं जाता अनुराग का कोई भी क्लिप। आज थोड़ा दिखाया गया जहाँ किचन में वो अपना रूल जमाने की कोशिश कर रहा था कि भैया इन सब में सबसे लीडर मैं ही हूँ। हालांकि अनुराग लीडर बन नहीं पा रहा, वो अलग की बात है। और फिर आ, सना ने विकी को किया कि मैं आज विकी भैया को करूँगी। वैसे मेरा मतलब नहीं है विकी भैया भैया बोलने का, सिर्फ मैं विकी को करूँगी नॉमिनेट, क्योंकि विकी सोचता है कि उसी के पास दिमाग है, विकी पूरी गेम देख के आया है। इस तरीके से मतलब बहुत सारी बातें करी, आप सबने सुनी ही होंगी। तहलका को बुलाया गया, तहलका ने आके सना को किया, भैया सना को बहुत सारे लोगों ने किया, समर्थ को किया, फिर वही बात समर्थ को, ओहो समर्थ और सना घर में यही छाया रहे। ईशा को बुलाया गया फाइनली और ईशा ने मनारा को किया क्योंकि मनारा ने ईशा को किया था तो, और फिर मनस्वी को किया क्योंकि ईशा और मनस्वी की भी कॉन्वर्जेशन में थोड़ी सी कॉन्फ्लिक्ट्स हो गए थे इसकी वजह से। उसके बाद से बिग बॉस ने कहा कि नहीं रुको, अभी चार लोग नॉमिनेट हुए हैं, सना, समर्थ, ईशा, अरुण, लेकिन मैं चाहता हूँ कि एक और बंदा नॉमिनेट हो। दिमाग वालों अपना दिमाग चलाओ और देखो घर के अंदर कि सना से भी कमज़ोर कोई है क्या। दिमाग वालों ने अपना दिमाग चलाया, दिमाग वालों में बाकियों में तो दिमाग नहीं है, एक मुनावर है जिसके में दिमाग है, तो दिमाग चलाया मुनावर ने, कहा कि अच्छा सना से कमज़ोर कौन है इस घर में, मनस्वी। मनस्वी को डाल दिया। अब मुझे ऐसा लग रहा है इस बार मनस्वी जाएगी या फिर सना जाएगी, क्योंकि सना तो फिर भी वो देने पे लग गई है, कंटेंट देने लगी है, वो अंकिता से लड़ेगी और अंकिता छोड़ने नहीं वाली है। तो इस तरीके से चीज़ें हुई घर के अंदर। फाइनली पांच लोग नॉमिनेट हो चुके हैं। अब भैया आपको जो पसंद हो इनमें से आप उसको वोट करके बचा सकते हो। चलो मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखो, टेक केयर।